Hello guys, welcome welcome back to my channel. I hope you all are doing good. तो आज मैंने ये जो मेकअप लुक क्रिएट किया है ये एक स्पेशली मैंने फेस्टिव सीजन के लिए ये रिक्रिएट किया है। आप कोई भी फेस्टिव फेस्टिवल में इस तरह के आप लुक क्रिएट कर सकते हो। स्पेशली तीज Karwa Chauth के लिए ये मेकअप लुक जो है बहुत ही अच्छा रहेगा। तो मैंने ये festive season special makeup look create किया है। तो आप इसको कोई भी फेस्टिव फेस्टिवल में आप इसको रिक्रिएट कर सकते हो। नवरात्रि हो गया, ganesh chaturthi, तीज, Karwa Chauth, आप किसी में भी इसको रिक्रिएट कर सकते हो। तो आपको ये मेकअप लुक कैसा लग रहा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और ऐसे ऐसे प्यारे प्यारे वीडियो मैं आपके लिए लाते रहूँगी। और आप मेरे वीडियो को लाइक कर दिया करो यार, आप बिना लाइक किए चले जाते हो, देख लेते हो और लाइक नहीं करते हो। प्लीज़ लाइक कर दिया करो ताकि हमें मोटिवेट मोटिवेशन मिले। और ये सब जो ज्वेलरी मैंने पहनी है ये मैंने Meesho से ली थी। तो मैं अगर आप ये ज्वेलरी का लिंक लेना चाहते हो तो मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, आप वहाँ चेकआउट कर लेना। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो मेकअप स्टार्ट करने से पहले हमें अपने स्किन केयर अच्छी तरह से कर लेना चाहिए। तो मैंने यहाँ पे अपने स्किन केयर कर लिया था पहले ही। तो मैं बहुत सारे वीडियो बनाती हूँ जिसमें मैंने अपना स्किन केयर दिखाया हुआ है। तो मैं हर वीडियो में आपको बोर नहीं करना चाहती अपना स्किन केयर दिखा दिखा के। तो उसके बाद मैं डायरेक्ट यहाँ पे प्राइमर के जगह पे मैं आज लगा रही हूँ पतंजलि का एलोवेरा जेल। इसको मैंने अपने पूरे फेस पे अच्छी तरह से लगा लिया है। लगाने के बाद उसके बाद मैं फाउंडेशन लगाऊंगी। तो फाउंडेशन के लिए मैंने यहाँ पे लिया है फेसेस कनाडा का फाउंडेशन है। इसका शेड है नेचुरल। तो मैंने इसको अपने फिंगर से डॉट डॉट करते अपने पूरे फेस पे लगा लिया है। और एक वेट ब्यूटी ब्लेंडर के हेल्प से इसको डैप डैप मोशन में मैं अच्छे से इसको ब्लेंड कर दूँगी। Blending is most important for makeup. उसके बाद अच्छे से ब्लेंड करने के बाद फाउंडेशन को कंसीलर लगा रही हूँ मैं। ये एन वाई बी का कंसीलर है। और जहाँ जहाँ मुझे कंसील करने की ज़रूरत है अपने फेस पे वहाँ वहाँ मैं कंसीलर कर रही हूँ। और जहाँ जहाँ मेरा हाईलाइट पॉइंट है अपने फेस का वहाँ पे भी कंसीलर लगा रही हूँ ताकि अच्छे से हमारा जो फेस है वो अच्छे से हाईलाइट होके आए। तो आप जब भी फाउंडेशन लगाओ ना, जहाँ पे आप कंसीलर लगा रहे हो वहाँ पे फाउंडेशन मत लगाना, उससे क्या होता है वो क्रीज हो जाती है।
इसके वजह से हो जाती है क्रीज। तो इस तरह से मैंने अपने पूरे फेस पे अच्छे से फाउंडेशन और कंसीलर को लगा लिया है। और उसके बाद मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ फिट मी कॉम्पैक्ट पाउडर। एक ब्रश के हेल्प से मैंने अपने पूरे फेस पे अच्छे से लगा लिया है। जो मैंने बेस मेकअप लगाया था उसको अच्छे से लॉक कर लिया है with the help of Fit Me का कॉम्पैक्ट पाउडर। तो अपने पूरे फेस पे अच्छे से लगा लिया है। उसके बाद मैं यहाँ पे आईब्रो को सेट कर रही हूँ with the help of Blue Heaven का ये ब्राउन आईब्रो पेंसिल है। एक्चुअली ये टूट गया है, फिर भी मैं इसको चला रही हूँ। तो इसको मैंने अपने आईब्रो को अच्छे से फिल कर लिया है। उसके बाद मैं आई मेकअप स्टार्ट करूँगी। तो उसके लिए मैंने एक फ्लफी ब्रश लिया है और उसमें मैंने एक पीच कलर का है आई शैडो शेड, इसको मैंने अपने पूरे आईलिड पे लगा दिया है। आप देख पा रहे हो आईब्रो के नीचे जहाँ पे जहाँ से हाइलाइटर लगाते हैं ना, उसके नीचे वाले पॉइंट से लेके पूरे अपने आईलिड पे लगाना है। और उसके बाद मैंने एक ब्राउन कलर लिया है। ब्राउन कलर में आउटर वी पे प्लेस करते हुए इनर वी तक जाना है और हल्के हाथों से ही प्लेस करना है। हमें जब तक अच्छे अपने डिज़ायर कलर नहीं आ जाता है तब तक उसमें आ, मतलब उसको ब्लेंड करना है। और आप जब भी अपना आई मेकअप करो तो थोड़े थोड़े कलर लेके करो ताकि ज़्यादा हो, अगर ज़्यादा हो जाएगा तो पूरा आई मेकअप ख़राब हो जाएगा। उसके बाद मैंने एक आ, आ, एक सिमरी कलर लिया है, गोल्डन भी नहीं है, मतलब बहुत ही खूबसूरत सा ये पीची टाइप का है, उसमें सिमर है, बहुत ही खूबसूरत लग रहा था ये। आ, तो इस तरह से मैंने अपने फिंगर से ही अपने इनर वी से लेके मिडिल पार्ट तक मैंने इसको लगाया। आप चाहो तो कट क्रीज भी कर सकते हो, लेकिन ये बहुत ही सिंपल स्टेप में मैं बता रही हूँ, उसको कोई भी कर सकता है। उसके बाद मैंने एक पतली सी ब्रश ली है जिससे हम आईब्रो फिल करते हैं। उसमें मैंने एक ब्राउन कलर पिक किया है और इस तरह से जहाँ पे हम आई लाइनर लगाते हैं वहाँ पे मैं इस तरह से लगा रही हूँ इस ब्रश के हेल्प से। आप देख पा रहे हो किस तरह से मैंने लगाया है। उसके बाद मैंने ये दो कलर को मिक्स करके ब्लश लगाया है। ब्लश मैं ज़्यादा लगाती नहीं हूँ, थोड़ा बहुत लगाती हूँ, ज़्यादा नहीं लगाती हूँ, मुझे ज़्यादा ब्लश लगाना पसंद नहीं है। तो मैंने यहाँ पे ब्लश लगा ला, लगा लिया है डब्लू के शेप में। उसके बाद मैं थोड़ा सा नोज़ पे भी लगा लिया है। उसके बाद मैं अपने फेस को कंटोर कर रही हूँ। मेरा फेस थोड़ा चपी चपी सा है तो इसके लिए मैं कंटोर करती हूँ। कंटोर करना भी चाहिए ताकि हम जो फाउंडेशन वगैरह लगाते हैं ना, उससे क्या होता है हमारा फेस एकदम गोल हो जाता है, मतलब कोई आ, जो फीचर होता है हमारा फेस का वो पता नहीं चलता है। इससे इससे क्या होता है कंसी कंटोर करने से हमारा फेस का फीचर अच्छे से पता चलता है। उसके बाद मैं यहाँ पे काजल लगा रही हूँ, एन वाई बे का ब्लैक काजल है। अपने आई लाइन को अच्छी तरह से टाइट कर लिया है। उसके बाद मैं यहाँ पे लगा रही हूँ ऑरिफ्लेम का ये स्केच लाइनर है ब्लैक। तो इसमें बस पतला सा मैं एक बस जो लाइन है ना बस उसको अच्छे से ड्रॉ करोगे, एक पतली सी लाइन ड्रॉ करनी है, ज़्यादा कुछ नहीं करना है। उसके बाद जो ब्रश से मैंने एक ब्राउन कलर लेके जो लाइन स्मच किया था ऊपर ब्राउन कलर से, उसी से मैं नीचे लोअर लेस लाइन पे स्मच कर दूँगी इस तरह से। उसके बाद मैंने मस्कारा लगा लिया था पहले ही। फिर मैंने ऑफ कैमरा यहाँ पे फॉल्स आईलैशेस लगाए हैं। आप चाहो तो इसको स्किप कर सकते हो, लेकिन फॉल्स आईलैशेस लगाने से हमारा लुक जो है बिल्कुल ही चेंज हो जाता है। फिर फॉल्स आईलैशेस लगाने के बाद मैं यहाँ पे रेड कलर की लिपस्टिक लगाया है मैंने। उसके बाद एन वाई का सेटिंग स्प्रे से मैं अपने पूरे फेस पे स्प्रे कर लूँगी, ब्यूटी ब्लेंडर से थोड़ा सा टैप टैप कर लूँगी। उसके बाद मैं यहाँ पे लगा रही हूँ हाइलाइटर, ये स्विस ब्यूटी की हाइलाइटर है। तो जहाँ जहाँ मेरा हाईलाइट पॉइंट है फेस का वहाँ वहाँ पे मैं हाइलाइटर लगाऊंगी। इस तरह से आप देख पा रहे हो, एक फ़ैन ब्रश के हेल्प से मैंने अपने पूरे फेस पे हाइलाइटर लगा लिया है जहाँ जहाँ मुझे ज़रूरत है हाइलाइटर लगाने की। और ये जो ज्वेलरी है वो मैंने Meesho से ली थी, तो मैं अगर आप इसका लिंक चाहते हो तो मैं इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। बहुत ही खूबसूरत सा है, ये ग्रीन कलर का है। आपको भी पार्टी वगैरह में भी इसको कैरी कर सकते हो, हल्दी वगैरह में, सॉरी मेहंदी वगैरह में, और फेस्टिव सीजन के लिए तो बहुत ही अच्छा ये आपको ज्वेलरी है। ये आपको नेकलेस, इयररिंग और साथ में आपको एक मांग टिका मिल जाएगा। तो ये रहा मेरा फाइनल लुक। आप लोग मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आप लोग को ये लुक कैसा लग रहा है। और अगर आपको ये लुक पसंद आ रहा है तो मेरे वीडियो को प्लीज़ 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 लाइक करना ना भूलें। साथ ही आप चाहो तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ भी शेयर कर सकते हो। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। साथ ही बेल आइकन को भी दबा देना ताकि मैं कोई भी वीडियो डालूँ तो आपको अपडेट्स मिलते रहें। तो चलिए मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।